आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट Lauki ka halwa, जिसमें ना ही हम खोआ डालेंगे और ना ही मिल्क पाउडर। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इसके अंदर हम किसी कलर का भी यूज़ नहीं करेंगे और दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। Welcome back to SusamKitchenMagic by Monika. यहाँ lauki ले ली है मैंने, ये वज़न में आधी किलो lauki है। इसे हम अच्छी तरह से धोकर और फिर छील लेंगे। Lauki को इस तरह से बीच में से चार पीस में कट कर लेना है और ये जो बीच वाला पार्ट है इसे हम निकाल देंगे। ये बिल्कुल कच्ची lauki है, लेकिन फिर भी इस पार्ट को हम निकाल देंगे, ये हलवे के अंदर अच्छा नहीं लगता। Lauki को हम पानी के अंदर डाल देंगे। Lauki बहुत जल्दी काली पड़ जाती है, इसलिए पानी के अंदर डालने से lauki काली नहीं पड़ेगी। और हम अब इसे ग्रेट कर लेंगे। Lauki को हमें ना बहुत पतला ग्रेट करना है और ना ही बहुत मोटा, जो मीडियम साइज़ रखना है। Lauki को आप इस तरह से पानी में ज़रूर डाल लें, lauki बहुत जल्दी काली पड़ जाती है और तुरंत से ग्रेट करना शुरू कर लें। Lauki ग्रेट हो गई है। अब हम कढ़ाई के अंदर एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल लेंगे और इसके अंदर जो lauki हमने ग्रेट कर ली है उसे कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और lauki को बराबर चलाते हुए भून लेंगे। Lauki को हमें निचोड़ना नहीं है, बिना निचोड़े इसी तरह से बनाना है। इससे lauki के हलवे का रंग बहुत सुंदर आएगा और halwa भी बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। साथ में हम दूध भी गर्म होना रख लेंगे। कई बार समस्या आती है कि दूध जब lauki के हलवे में डालते हैं तो दूध फट जाता है। इस तरह से जब हम उबालकर दूध lauki के हलवे के अंदर डालते हैं तो दूध फटता नहीं है। करीब सात आठ मिनट तक lauki को इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे पानी पूरी तरह से lauki का सूख जाएगा। आप एक बार इस तरह से halwa बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट halwa लगता है। दूध भी यहाँ गर्म हो गया है और lauki का पानी सूख गया है। अब हम इसके अंदर डेढ़ कप उबला हुआ दूध डाल देंगे और lauki को फिर से बराबर चलाते हुए पका लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और तब तक चलाना है जब तक कि दूध अच्छी तरह से सूख ना जाए। यहाँ हम ना तो मिल्क पाउडर डाल रहे हैं, ना ही हम खोआ डाल रहे हैं। हम डालेंगे घर की बनी हुई मलाई। बहुत ही टेस्टी बनकर halwa तैयार होता है और बिल्कुल भी नहीं लगता कि हमने इसमें खोआ या मिल्क पाउडर का यूज़ नहीं किया है। ये मैंने वन थर्ड कप मलाई ली है, घर की ही बनी हुई मलाई है। दूध हमारा पूरी तरह से सूख गया था। अब हम इसके अंदर मलाई डालकर चला लेंगे। एक बार फिर से ये पतला होगा तो हम इसे फिर से थोड़ा ड्राई होने तक पका लेंगे। मलाई आप थोड़ी बहुत ज़्यादा डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन इतनी मलाई से भी ये halwa बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप इस हलवे को व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना भी आसान है।
ये देखिए, अब lauki फिर से ड्राई हो गई है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे चीनी। मैंने आधा कप चीनी डाली है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ा चीनी की मात्रा बढ़ा लीजिए। चीनी डालने के बाद एक बार फिर से halwa पतला हो जाएगा। अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पर फिर से भून लेना है और इसका पानी सुखा लेना है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। ये देखिए, पानी इसका फिर से सूख गया है हलवे का। अब हम इसके अंदर जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद है वो डाल देंगे। यहाँ मैंने कुछ काजू और बादाम डाल दिए हैं। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हैं और जितनी भी मात्रा में आप चाहें इसके अंदर डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट डालने के बाद करीब तीन चार मिनट के लिए और भून लेंगे। halwa बनकर हमारा एकदम तैयार है। बहुत ही टेस्टी halwa लगता है। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और बनाना भी बहुत ही आसान है। घर में मलाई तो मौजूद होती ही है, तो जब भी मीठा खाने का मन करे तभी आप इसे बनाकर खाएं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.